तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत। इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फोटो खींचो, क्रॉप करो और पांच सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठी से बारहवीं, आईआईटी जेईई या नीट का हो, या फिर सीबीएसई, यूपी, बिहार, Rajasthan या अन्य स्टेट बोर्ड का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं, आईआईटी जेईई और नीट के बच्चों के लिए ONLINE CLASSES, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक वन। तो आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, अपने सभी डाउट्स भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
नमस्कार विद्यार्थियों, कैसे हैं आप। आइए आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल ONLINE CLASSES by SL JAT पर स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की जो हमारी क्लास है प्रवाह कार्यपुस्तिका गणित कक्षा छः एवं सात के अंतर्गत सत्र पर्यंत उपचारात्मक शिक्षण हेतु सीखने का स्तर पाँच व छः और इसमें हमारा आकलन तेरह। आज की क्लास में हम आकलन तेरह कॉल करेंगे जो पेज नंबर एक सौ चौंतीस पर है। आइए शुरू करते हैं। आकलन तेरह, इसमें पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पाँच से विभाजित हो सकती है। गोला लगाए तो पाँच से विभाजित कौन सी संख्या हो सकती है जिनमें इकाई का अंक जीरो या पाँच हो। देखिए क है चौवन, साठ, साठ में इकाई अंक जीरो है तो ये पाँच से विभाजित हो सकती है। पिचहत्तर इकाई अंक पाँच है तो ये पाँच से विभाजित हो सकती है। एक सौ पंद्रह इकाई अंक पाँच है तो ये भी पाँच से विभाजित होगी। दो सौ इक्यानवे ये विभाजित नहीं होगी। सात सौ पचासी इकाई अंक पाँच है तो ये पाँच से विभाजित होगी। तीन सौ इकतालीस यह विभाजित नहीं होगी। पाँच सौ पचपन इकाई अंक पाँच है तो यह भी पाँच से विभाजित होगी। चार सौ नब्बे इकाई अंक जीरो है, यह भी पाँच से विभाजित होगी। विद्यार्थियों, अगला सवाल है दूसरा, दी गई संख्याओं का गुणज और गुणनखंड लिखे। इनके गुणज और गुणनखंड लिखने हैं। संख्या दे रखी है, गुणज पाँच संख्या तक लिखने हैं और गुणनखंड सभी लिखने हैं। संख्या है बत्तीस, बत्तीस के गुणज यानी पहाड़ा लिखना है हमें। बत्तीस एकम बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ, बत्तीस तिया छियानवे, बत्तीस चौका एक सौ अट्ठाईस, बत्तीस पंजा एक सौ साठ। अब इसके गुणनखंड लिखेंगे, एक दो चार आठ सोलह और बत्तीस। अगली संख्या है साठ, इसके हम गुणज लिखेंगे, साठ एकम साठ, साठ दूनी एक सौ बीस, साठ तिया एक सौ अस्सी, साठ चौका दो सौ चालीस, साठ पंजा तीन सौ। तो ये इसके गुणज लिखे हमने। गुणनखंड लिखेंगे हम साठ के, एक दो तीन, चार, पाँच, छः, दस, बारह, पंद्रह, इसके बाद में बीस, तीस और साठ, ये इसके गुणनखंड हैं। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है तीसरा, निम्न के सार्व गुणनखंड ज्ञात करें। विद्यार्थियों इनके हमें सार्व गुणनखंड ज्ञात करने हैं। विद्यार्थियों दो तरीके हैं, हम इनके अभाज्य गुणनखंड कर सकते हैं या हम इनके गुणनखंड लिख करके भी हम ज्ञात कर सकते हैं। विद्यार्थियों हम अभाज्य गुणनखंड के माध्यम से करेंगे। सत्ताईस सत्ताईस के हम अभाज्य गुणनखंड करते हैं, तीन गुणा तीन गुणा तीन। इसी प्रकार से नब्बे के हम अभाज्य गुणनखंड करते हैं, दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच। इसी प्रकार से पंद्रह के हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो विद्यार्थियों तीन गुणा पाँच, हम इनका सार्व गुणनखंड ज्ञात करेंगे जो, जो तीनों में मिल रहा है। देखिए तीन तीन तीन, तो यहाँ सार्व गुणनखंड बराबर तीन, ये हमने अभाज्य गुणनखंड के माध्यम से किया। दूसरा तरीका ये होता है कि हम इनके गुणनखंड लिख लें, सभी गुणनखंड और उनमें जो जो कॉमन मिले वो सभी हम लिख सकते हैं सार्व गुणनखंड के लिए। तो विद्यार्थियों हमें ये ध्यान रखना है। अगला है चौथा, महत्तम समापवर्तक ज्ञात करें। विद्यार्थियों हमें इनका महत्तम समापवर्तक ज्ञात करना है तो हम इनके गुणनखंड लिख के भी हम कर सकते हैं और हम इनके अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करके भी हम महत्तम समापवर्तक ज्ञात कर सकते हैं। तो हम इनका अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं। क है बत्तीस और चौबीस, बत्तीस के हम अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं तो वो आता है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो। चौबीस के हम अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन। तो इसका महत्व जो दोनों मिल रहे हैं, देखिए दो दो दो, तीन बार दो दो मिला तो हम लिखेंगे दो गुणा दो गुणा दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ। तो इसका महत्तम समापवर्तक कितना होगा, आठ। अगला है ख, छत्तीस और बहत्तर। तो हम छत्तीस के अभाज्य गुणनखंड करते हैं, दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन, और बहत्तर क्या करते हैं हम, दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। महत्व ज्ञात करेंगे जो कॉमन मिले दो दो तीन तीन, तो दो बार दो, दो बार तीन, दो बार दो और दो बार तीन, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, तो इसका महत्तम समापवर्तक कितना आएगा? छत्तीस। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्यार्थियों अगला जो सवाल है पांचवा, पचास से सौ तक की संख्याओं में जो संख्या भाज्य नहीं है उस पर गोल घेरा लग बनाए। पचास से सौ तक, तो विद्यार्थी ये देखिए पचास से सौ तक ही करना था, हम बाकी की संख्या को काट लेते हैं क्योंकि हमें पचास से सौ तक ही बताना है। जो भाज्य नहीं है उन संख्या को बताना है। तो विद्यार्थियों इनमें से देखिए भाज्य कौन कौन सी नहीं है, वह है तिरपन, भाज्य संख्या नहीं है। तिरपन के बाद में उनसठ, उनसठ के बाद में इकसठ, इकसठ के बाद में सड़सठ, सड़सठ के बाद में इकहत्तर, इकहत्तर के बाद में तिहत्तर, तिहत्तर के बाद में उन्यासी, उन्यासी के बाद में तिरासी, तिरासी के बाद में नवासी, नवासी के बाद में सत्तानवे। तो विद्यार्थियों ये जो संख्याएं हैं ये संख्याएं भाज्य नहीं है, यानी अभाज्य संख्या है। अगला सवाल है छठा, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तीन से विभाज्य है? हाँ या ना में जवाब दें। विद्यार्थियों तीन से कौन सी संख्या विभाज्य होती है? जिनमें अंकों का योग तीन से यदि विभाज्य हो तो वह संख्या तीन से विभाज्य होती है। देखिए दो सौ उन्नीस अंकों का योग नौ एक दस और दो बारह तीन से विभाज्य है, तो ये संख्या भी तीन से विभाज्य होगी। हाँ। अगला है पाँच सौ साठ अंकों का योग पाँच और छः और पाँच ग्यारह, जो तीन से विभाज्य नहीं है, तो ये भी संख्या तीन से विभाज्य नहीं होगी, तो हम यहाँ लिखेंगे ना। एक सौ दो अंकों का योग दो और एक तीन, तीन से विभाज्य है, तो यह संख्या तीन से विभाज्य होगी, हम यहाँ लिखेंगे हाँ। अगला है तीन हज़ार चार सौ चौरासी अंकों का योग देखेंगे चार और आठ बारह, बारह और चार सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, जो तीन से विभाज्य नहीं है, तो ये संख्या भी तीन से विभाज्य नहीं होगी, तो ना लिखेंगे। अगला है पाँच हज़ार नौ सौ इकतीस अंकों का योग करते हैं एक और तीन चार, चार और नौ तेरह, तेरह और चार, तेरह और पाँच अठारह, जो तीन से विभाज्य है, तो ये संख्या भी तीन से विभाज्य होगी, हम यहाँ लिखेंगे हाँ। अगला है एक हज़ार तीन सौ दो अंकों का योग करते हैं दो और तीन पाँच और एक छः, जो तीन से विभाज्य है, तो ये संख्या भी तीन से विभाज्य होगी, हाँ। अगला है बारह हज़ार चार सौ उनसठ अंकों का योग करते हैं नौ और पाँच चौदह, चौदह और चार अट्ठारह और दो बीस और एक इक्कीस, जो तीन से विभाज्य है, तो ये संख्या भी तीन से विभाज्य होगी, हाँ। अगला है चौंसठ हज़ार पाँच सौ बीस दो और पाँच सात, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और छः सत्रह, जो तीन से विभाज्य नहीं है तो ये संख्या भी तीन से विभाज्य नहीं होगी, तो हम यहाँ लिखेंगे ना। अगला है सत्तानवे हज़ार दो सौ छियासठ, तो इसमें देखिए अंकों को योग कर लेते हैं, छः और छः बारह और दो चौदह, चौदह और सात इक्कीस, इक्कीस और नौ तीस, जो तीन से विभाज्य है तो ये संख्या भी तीन से विभाज्य होगी। हाँ, चलिए विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है सवाल नंबर सात, दी गई संख्याओं का गुणनखंड लिखें और बताएं कि दी गई संख्या भाज्य है या अभाज्य। संख्या दे रखी है, इनका गुणनखंड लिखना है और भाज्य या अभाज्य बताना है। संख्या गुणनखंड लिखना है, भाज्य अभाज्य बताना है। संख्या है अड़तालीस, इसके हम अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन, तो ये देखिए अभाज्य गुणनखंड हुआ, तो ये संख्या भाज्य है। अगला है पैंतीस, पाँच गुणा सात, तो ये भी संख्या भाज्य है। अगली संख्या तिरसठ, तीन गुणा तीन गुणा सात, तो विद्यार्थियों ये भी संख्या भाज्य है। अगला है सत्तावन, तीन गुणा उन्नीस, तो ये संख्या भी भाज्य है। ठीक है विद्यार्थियों, इस प्रकार से हमने आज की क्लास में आकलन तेरह को हल किया। आप भी इस आकलन को समझ के हल कीजिए। विद्यार्थियों आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस यूट्यूब channel online classes by S L को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए और नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये हमारे वीडियो कैसा लगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.